Hello guys and welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं ब्रिटानिया के स्टॉक में आप फ्यूचर एंड ऑप्शंस में कैसे काम कर सकते हो, ऑप्शन चेन का भी एनालिसिस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही शॉर्ट और इंपॉर्टेंट होने वाली है, तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। एंजल वन ऐप में लॉगिन कर लिया हमने। वॉच लिस्ट में आने के बाद सर्च बॉक्स में हम जो है ब्रिटानिया सर्च करेंगे, ठीक है, ब्रिटा ठीक है। हम जैसे ही यहाँ पे सर्च करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको एफ एन ओ का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे हम एफ एन ओ पे टैप कर लेंगे, ठीक है। जैसे ही हम यहाँ पे टैप करेंगे, हमारे सामने देखिए ऊपर में जो तीन दिखाई दे रहे हैं ये फ्यूचर्स के एक्सपायरीज है, मार्च, अप्रैल और मई, और नीचे में जो दिखाई दे रहे हैं ये ऑप्शंस के स्ट्राइक प्राइस है। अभी हमें इसके करंट मंथ में चार्ट का एनालिसिस करना है, तो हम इस पर टैप कर लेते हैं। टैप करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। यहाँ पे आप इसकी करंट प्राइस देख सकते हो, नीचे में ऑप्शन चेन, चार्ट और स्टॉक की डिटेल्स भी आप देख सकते हो। हमें इसका जो है चार्ट देखना है तो हम सिंपली चार्ट पे टैप करेंगे। चार्ट हमारे सामने ओपन हो चुका है। ब्रिटानिया का वन डे टाइम फ्रेम का जो है इसी मंथ का करंट मंथ का ओपन हो चुका है। थोड़ा सा जूम आउट करके बताना चाहूँगा तो आप देख सकते हो एग्जैक्टली पहले भी इसी लेवल पे आने के बाद सपोर्ट लेके ऊपर की ओर हमें बाउंस देखने को मिला था, फिर से इसी लेवल पे आने के बाद फिर से हमें ऊपर की ओर यहीं से बाउंस देखने को मिल रहा है। तो पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहेगी, अगेन यहाँ से हमें फर्दर तेज़ी कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे सकती है। अगर हमें लगता है यहाँ से ये ऊपर जाने वाला है तो हम यहाँ पे बाय पे टच करेंगे, ठीक है। बाय पे टच करने के बाद कुछ इस तरह से इंटरफेस शो करेगा। अगर आप इसको बाय करके होल्ड करना चाहते हो तो आप कैरी फॉरवर्ड में करेंगे, अगर same day buy same day sell करना चाहते हो तो आप इंट्रा डे में करेंगे। लॉट साइज की बात करेंगे तो 200 का है, तो यहाँ पे हम 1 एंटर कर लेते हैं। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि आप अपने मनपसंद प्राइस पे इसको खरीद सकते हो, जैसे कि इसकी प्राइस चल रही है 4340.20। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 4300 पे तो यहाँ पे आप एंटर करेंगे, जब भी इसकी प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी जो भी इसकी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद देखिए यहाँ पे कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। ये तो हो गया इसका फ्यूचर्स का। अब मैं आपको बताना चाहूँगा आप इसके ऑप्शंस में भी कैसे काम कर सकते हैं। तो यहाँ से हम बैक कर लेते हैं, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे आप देख सकते हो सी यानी कि कॉल होता है, पी यानी कि पुट होता है। तो हमारा व्यू तो इसमें बुलिश है तो हम सी पे ही टैप कर लेते हैं, ठीक है। सी पे टैप करने के बाद आप देख सकते हो यहाँ पे ऑप्शन चेन आपको दिखाई दे रहा होगा। ऑप्शन चेन पे हम टैप कर लेते हैं। हमारे सामने जो है सेम मंथ का यानी कि ट्वेंटी नाइन्थ मार्च 2023 का सेम एक्सपायरी का जो इसी मंथ का यहाँ पे कुछ इस तरह से इसका ऑप्शन चेन ओपन हो चुका है। ये बीच में जो आप देख रहे हो इसको हम स्ट्राइक प्राइस कहते हैं और यहाँ पे ये कॉल है और ये पुट है। Okay, O I means open interest होता है। अगर हम यहाँ पे हमारा व्यू बुलिश है तो हम अगर यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे जो इसकी करंट प्राइस जो भी चल रही है करंट स्ट्राइक प्राइस, ठीक है, उसके बाद का जो है 4350 का अगर हम देखते हैं तो यहाँ पे कॉल साइड 57,000 का ओपन इंटरेस्ट है और पुट साइड में 24 का है।
अगर हम यहाँ पे 4400 का देखते हैं तो 1.4 लाख का है और यहाँ पे 44,000 का है, मतलब कि यहाँ पे कॉल साइड हमारा जो है ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है, तो यहाँ पे हम इस पर टैप करेंगे। यहाँ पे देखिए नीचे में इसका आप चार्ट देख सकते हो, ठीक है। चार्ट देखने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने जस्ट ही फ्यूचर के चार्ट पे एनालिसिस किया है, तो सिंपली हम बाय पे टच करेंगे। बाय पे टच करने के बाद सेम प्रोसेस रहेगी। अगर आप इसको बाय करके होल्ड करना चाहते तो आप कैरी फॉरवर्ड में करेंगे, same day by same day sell करना चाहते तो आप इंट्रा डे में करेंगे। लॉट साइज सेम रहेगा 200 का ही, तो यहाँ पे हम 1 एंटर कर लेते हैं, ठीक है। नीचे में लिमिट और मार्केट का ऑप्शन दिया है। लिमिट यानी कि आप अपने मनपसंद प्राइस पे इसको खरीद सकते हो, ठीक है। 23.95 इसकी प्राइस चल रही है, मतलब कि चेंज हो रही है, मार्केट लाइव में चल रही है, मतलब 24.40 चल रही है अभी, देखिए अभी 70 हो गई। अगर आप इसको बाय करना चाहते हैं 20 पे तो यहाँ पे आप 20 एंटर करेंगे, जब भी इसकी प्राइस वहाँ पे आ जाएगी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा। अब मार्केट रेट क्या होता है? मार्केट रेट यानी जो भी इसकी करंट प्राइस चल रही होती है उसी पे डायरेक्टली आपका ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट हो जाता है। सिंपली हमें बाय पे टच करना है। बाय पे टच करने के बाद कंफर्म आ जाएगा। कंफर्म पे टच करने के बाद हमारा ऑर्डर जो है सक्सेसफुली एग्जीक्यूट हो जाएगा। सेम प्रोसेस रहेगी इंट्रा डे के लिए भी। दोस्तों ये तो ये तो हो गया इसका फ्यूचर एंड ऑप्शंस का। चार्ट पे भी हमने जो है इसके इक्विटी में एनालिसिस किया है, तो उसका भी वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पे अपलोड किया है, उस वीडियो को भी जरूर वॉच करें। और ये जो वीडियो बनाई गई सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बनाई गई है। जब भी आप कोई भी स्टॉक में फ्यूचर एंड ऑप्शंस में एंट्री प्लान करते हैं तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से कंसल्ट करके ही उसमें एंट्री बनाएं। और अभी तक आपने डीमैट अकाउंट ओपन नहीं किया है एंजल में तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, उस लिंक का यूज़ करके आप फ्री में डीमैट अकाउंट भी ओपन कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।